Gram Sachiv के पदों के लिए बम्पर भर्ती आ गई है। ऑनलाइन आपको इनके लिए आवेदन करना है। पूरे भारत से कोई भी कैंडिडेट आवेदन कर सकता है। सिर्फ लिमिटेड सी शर्त है, एक तो अपर एज लिमिट 42 साल है, उससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, और ग्रेजुएशन आपने कर रखी हो किसी भी स्ट्रीम से। बाकी की जानकारियां इस वीडियो में हम आपको प्रोवाइड कराएंगे। आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर से जरूर देखें और ऑल ओवर इंडिया लेवल से लेटेस्ट गवर्नमेंट रिक्रूटमेंट की लेटेस्ट अपडेट बिल्कुल शॉर्ट में सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट देख लीजिए। 2019 की रिक्रूटमेंट है, 19 में आई थी। लाखों की संख्या में कैंडिडेट्स ने उस समय आवेदन किया था। रिटन एग्जाम इसका कंडक्ट कराया गया। रिटन एग्जाम में कुछ धांधली के आरोप लगे, उसके बाद वो रिटर्न कैंसिल कर दिया गया, पेपर रद्द कर दिया गया। ठीक है, पेपर रद्द हो गया। दोबारा से पेपर की एग्जाम डेट का कैंडिडेट्स इंतजार कर रहे थे, तो उसके बाद वो इंतजार का इंतजार रह गया। vacancy को दोबारा से ओपन कर दिया गया, री एडवर्टाइज कर दिया गया। तो अब आप चाहें तो इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। 22/3/2021 आवेदन करने की अंतिम तिथि है। फीस जमा कराने की अंतिम तिथि 25 मार्च 2021 है। ये इनका डिटेल्ड नोटिफिकेशन है। इन डेटों पे अब आप मत जाइए, ये जा चुकी हैं, नई डेट मैंने आपको बता दी है। 697 टोटल वैकेंसियां हैं। ये URL है, यहाँ पे आपको इनके लिए आवेदन करना है। HSSC की ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगा। आगे चलते हैं, कैटेगरी के अकॉर्डिंग देख लीजिए। जनरल की टोटल वैकेंसियां हैं इसमें 287, SC के 162, BCA की 107, BCB की 74, EWS की 67 वैकेंसियां हैं। एसेंशियल क्वालिफिकेशन है graduate from any recognised university और it's equivalent. किसी भी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखी है और 10वीं कक्षा, 12वीं कक्षा, ग्रेजुएशन पोस्ट, मतलब किसी भी कक्षा में आपने हिंदी और संस्कृत एज ए सब्जेक्ट पढ़ा है और आपकी एज लिमिट 17 से 42 साल के बीच में है, तो आप इनके लिए आवेदन कर सकते हैं। पे स्केल है 19,900 से 63,200। एज रिलैक्सेशन मिल जाएगी जो हरियाणा के कैंडिडेट्स हैं उन्हें अपर एज लिमिट में। SC category से जो कैंडिडेट हैं या OBC A या OBC B से हैं उन्हें 5 साल की अपर एज लिमिट में छूट मिल जाएगी। और PWD category के कैंडिडेट्स को अपर एज लिमिट में 10 साल की छूट, अगर SC BC category से हैं तो 15 साल की छूट मिल जाएगी। एप्लीकेशन फीस देख लीजिए। जनरल मेल फीमेल के लिए 100 रुपये हैं, फीमेल अगर हरियाणा के निवासी है तो 50 रुपये हैं। SC BC EWS category के जो कैंडिडेट्स हरियाणा राज्य के हैं उनके लिए अगर मेल है तो 25 और फीमेल है तो 13 रुपये एप्लीकेशन फीस यहाँ निर्धारित की गई है। जहाँ तक सिलेक्शन प्रोसेस की बात है, 90 नंबर का आपका रिटर्न होगा, 10 नंबर आपके सोशियो इकोनॉमिक क्राइटेरिया और एक्सपीरियंस के इसमें शामिल कर लिए जाएंगे, तो ये भी आप यहाँ से देख सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, ज़्यादा लंबा वीडियो करने का फायदा नहीं है। HSSC की ऑफिशियल वेबसाइट पर इसका डिटेल नोटिफिकेशन अवेलेबल है। वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया जाएगा, वहां जाके आप बाकी की जानकारियां ले सकते हैं इस रिक्रूटमेंट से जुड़ी हुई। तो ठीक है, यही अपडेट आप तक पहुंचानी थी वीडियो के माध्यम से। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।